सुप्रीम कोर्ट AYODHYA मामले में दाखिल पुनर्विचार याचिकाओं पर आज सुनवाई करेगा। तो बंद चैम्बर में संवैधानिक बेंच अठारह अर्जियों पर सुनवाई करेगी। अठारह याचिकाएं पक्षकार की तरफ से, जबकि नौ दूसरे याचिकाकर्ताओं ने लगाए। तो निर्मोही ने भी एक दिन पहले दाखिल की पुनर्विचार याचिका। तय किया जाएगा कि याचिकाओं की सुनवाई खुली अदालत में होगी या नहीं। तो याचिकाओं की मेरिट पर भी विचार किया जाएगा। तो याचिकाओं की मेरिट पर भी विचार किया जाएगा। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट AYODHYA मामले में दाखिल पुनर्विचार याचिकाओं पर आज सुनवाई करेगा। तो बंद चैम्बर में संवैधानिक बेंच इन याचिकाओं पर सुनवाई करेगी और यहां पर यह तय किया जाएगा कि इस मामले पर बंद बेंच सुनवाई होगी या खुली सुनवाई यहां पर होनी है। तो तय किया जाएगा कि याचिकाओं की खुली सुनवाई अदालत में होगी या नहीं। तो याचिकाओं की मेरिट पर भी विचार किया जाएगा। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। तो बंद चैम्बर में संवैधानिक बेंच आज ये सुनवाई करेगी। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं हम। तो खुली अदालत में AYODHYA reviewpetition सुनवाई होगी या नहीं, ये तय आज की सुनवाई के दौरान किया जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट में इन याचिकाओं को लेकर सुनवाई आज होने जा रही है। तो खुली अदालत में होगी AYODHYA reviewpetition की सुनवाई, ये आज यहां पर तय किया जाएगा। तो AYODHYA मामले में दाखिल पुनर्विचार याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट आज सुनवाई करेगा और बंद चैम्बर में पांच जजों की संवैधानिक बेंच अठारह अर्जियों पर सुनवाई करेगी। इस दौरान यह तय किया जाएगा कि इन याचिकाओं की सुनवाई खुली अदालत में होगी या नहीं। तो साथ ही याचिकाओं की मेरिट पर भी विचार किया जाएगा। इससे पहले निर्मोही अखाड़े ने भी पुनर्विचार याचिका दाखिल करने का फैसला किया। निर्मोही अखाड़े ने अपनी याचिका में कहा था कि फैसले के एक महीने बाद भी राममंदिर ट्रस्ट में उनकी भूमिका तय नहीं हुई है, कोर्ट इस मामले में स्पष्ट आदेश दे। तो आपको बता दें कि chief justice S A Bobde के साथ justice D Y Chandrachud, justice Ashok Bhushan, justice S Abdul Nazeer और संजीव खन्ना सुनवाई करेंगे।